यूं ही नहीं छोटी सी बात पे ताल्लुकात पुराने बिगड़ गए। मुद्दा ये था कि सही क्या है और वो सही कौन पर उलझ गए। हम जब बहुत ज़्यादा बोलते हैं ना तो अपनों को खो बैठते हैं, अपने ध्यान को खो बैठते हैं, अपने कॉन्फिडेंस को खो बैठते हैं, अपने ज्ञान की जो अर्जित करने वाला होता है उसको खो बैठते हैं। आपने देखा होगा जब चार लौंडे बैठ के बातें करते हैं और बहुत सारा बोलता है उनमें से कोई एक, तो लोग उसकी बात को सुनना बंद कर देते हैं, उसको सीरियसली लेना बंद कर देते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है यार ये तो बहुत बकचोदी पेलता है। दोस्तों, जब हम बहुत ज़्यादा बोलते हैं तब अपनी अपनी आप की अपने आप की वैल्यू को गिरा लेते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कम बोलने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, और अगर आप बोले वाले हैं, शरीफ हैं, तो यकीन मानिए आप बिल्कुल सही दिशा में हैं। किसी का बाप आपकी बेइज्जती नहीं कर सकता अगर आप कम बोलते हैं तो। मगर कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं सबसे पहले वही गिनवाऊंगा। इस motivationalvideo को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, हमारे चैनल ziddimotivation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ होती है ज्ञान बढ़ता है। जब हम कम बोलते हैं तो हम सामने वाले की बात ज़्यादा सुनते हैं, सामने वाला हमें समझदार समझता है, जबकि हम अगर मूर्ख भी हैं तब भी हम कम बोल के अपने आप को समझदार साबित कर सकते हैं। इसलिए कम बोलिए और ज़्यादा अपनी चोंच को हिलाने की ज़रूरत नहीं। दोस्तों, दूसरी चीज़ है आपको पछतावा नहीं होता। जब आप आपने देखा है कोई दारू पी लेता है तो खूब सारी बातें बोल देता है और फिर बाद में पछताता है, यार काश मैंने उसे ये बात ना बताई होती, काश मैं थोड़ा सा चुप कर गया होता, काश मैंने उस दिन उसको ये राज ना बताया होता। दोस्तों, chanakya niti में लिखा है कि जब हम अपने राज किसी को बताते हैं तब हम उसे अपने अधीन कर लेते हैं, हम उसके एक तरीके के ऋणी हो जाते हैं, हम उससे हमेशा दबते हैं क्योंकि उसे हमारे राज पता होते हैं। और यही जब हम बहुत ज़्यादा बोलते हैं तो सामने वाला समझ जाता है कि इसकी बातों की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि थोथा चना बाजे घना। दोस्तों, इससे नेक्स्ट चीज़ आती है, लोग आपको सुनना पसंद करते हैं जब आप कम बोलते हो तो। जब आप कम बोलते हो तो लोग आपकी छोटी-छोटी बातों को भी बहुत सीरियसली लेते हैं, ध्यान से सुनते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है आप पॉइंट की बात करोगे। और अगर आप वही क्वैक क्वैक बक बक बकवास टट्टी फेरते रहोगे हर जगह तो लोग आपको सीरियसली लेना ही बंद कर देंगे। आप किसी भी प्रोफेशनल के पास जाओ, किसी बड़े लॉयर के पास जाओ, किसी बड़े सीए के पास जाओ, किसी बड़े ऐसे बंदे के पास जाओ जो बहुत प्रोफेशनल हो, आप देखेंगे कि बहुत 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 ही कम लिमिटेड बात करेगा और आप खुद सोचोगे कि यार ये समझदार है। ऐसे इंसान से बात करना, सलाह लेना बहुत अक्लमंदी का काम है जो कम बोलता है। दोस्तों, इसके बेस्ट जो नेक्स्ट चीज़ आती है कि लोग आपसे बात करना पसंद करते हैं। जब आप कम बोलते हैं तो लोग आपसे बात भी करना पसंद करते हैं, उनको आपकी बुरी से बात भी अच्छी लगती है और वो आपके आपसे एक तरीके से आपसे कॉन्ट्रैक्ट रखना पसंद करेंगे। आप किसी लड़की से बात कर रहे हैं और आपने कम बात करी तो उसको भी लगेगा कि यार इसमें एटीट्यूड है, और वही छिछोरा बन के hey baby I want to, I need you, I want you, I need you, I love you, this and that करोगे तो वो भी कहेगी बाय।
भग जाए यहाँ से, दोबारा शक्ल मत दिखाइयो। आप कभी भी देखना, जितना ज़्यादा आप एटीट्यूड दिखाओगे उतना ज़्यादा लड़की भी आपके पीछे भागेगी, और जितना ज़्यादा आप उसके पीछे भागोगे उतना ही वो आपसे और दूर चली जाएगी। ये motivationalvideo आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। chanakya niti और chanakya neetiinhindi देखने के लिए हमारे चैनल ziddimotivation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।